लोकसभा चुनाव 2024 के तीसरे चरण का चुनाव प्रचार रविवार शाम छह बजे थम गया। तीसरे चरण में 11 राज्यों की बानवे सीटों पर 7 मई को मतदान होंगे, यानी कल ही मतदान है। तीसरे चरण में कई दिग्गज नेताओं की साख दांव पर लगी है, जिसमें केंद्रीय मंत्री Amit Shah, केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाव, केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला, केंद्रीय मंत्री प्रहलाद जोशी और एसपी सिंह बघेल शामिल हैं। आपको बता दें कि अब प्रत्याशी केवल घर घर जाकर ही मतदाताओं से वोट मांग सकते हैं। किसी भी तरह की प्रचार गतिविधियों पर प्रतिबंध रहेगा। 18वीं लोकसभा के लिए अब तक दो चरणों में 190 सीटों पर मतदान हो चुका है। तीसरे चरण में इसके लिए दो हज़ार नौ सौ तिरसठ उम्मीदवारों ने अपना नामांकन दाखिल किया था, जिससे पंद्रह सौ तिरसठ नामांकन वैध पाए गए थे। वहीं प्रचार के अंतिम दिन प्रधानमंत्री ने अयोध्या में ताल ठोक कर संदेश दिया। राहुल गांधी ने तेलंगाना, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने पश्चिम बंगाल में जमकर चुनावी प्रचार किया। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश की संभल, हाथरस, आगरा, फतेहपुर सिकरी, फिरोजाबाद, मैनपुरी, एटा, बदायूं, अंबाला और बरेली संसदीय सीट पर मतदान होगा। तीसरे चरण के चुनाव में 100 उम्मीदवार मैदान में है। उत्तर प्रदेश में 100 उम्मीदवार मैदान में है, जबकि एक दशमलव आठ आठ करोड़ मतदाता इस इस बार अपना मतदान करेंगे। लोकसभा सीट पर अपना कब्जा बनाए रखने के लिए प्रयास कर रही है, जिन्होंने अपने ससुर और सपा संरक्षक mulayam singh yadav के निधन हुए उपचुनाव में जीता था। वहीं इस बार मैनपुरी से Dimple Yadav चुनावी मैदान में है। वहीं अगर बिहार की बात करें तो बिहार में पांच लोकसभा सीटों के लिए कुल चौवन उम्मीदवार मैदान में हैं। बिहार की अररिया, सुपौल, झंझारपुर, मधेपुरा और खगड़िया सीट पर मतदान होगा, जो फिलहाल सतरूर राजा के पास है। तीसरे चरण में जिन तीन सीटों पर मतदान होना है उनमें से तीन सुपौल, झंझारपुर और मधेपुरा वर्तमान में जदयू के कब्जे में है, जिनमें से इन सीटों पर मौजूदा सांसदों को टिकट दिया गया। अररिया और खगड़िया सीट से चिराग पासवान की अगुवाई वाली लोक जनशक्ति पार्टी के खाते में चली गई है। राजद नेता तेजस्वी यादव ने खगड़िया और झंझारपुर सहित सभी पांच सीटों के लिए गहन प्रचार किया, लेकिन इन सीटों पर उनकी पार्टी चुनाव नहीं लड़ सकी। मकपा के बड़े नेता खगड़िया में अपनी अनुपस्थिति के कारण चर्चा में रहे, जहां पार्टी इस बार भी में एकमात्र सीट पर चुनाव लड़ रही है। झंझारपुर सीट पर बिहार के पूर्व मंत्री मुकेश सहनी की अगुवाई वाली नवोदित विकासशील इंसान पार्टी चुनाव लड़ रही है। सैनी की पार्टी को बिहार में कुल तीन सीट मिली है। आपको बता दें कि तीसरे चरण में ही कर्नाटक की गुलबर्गा लोकसभा सीट से कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के दामाद चुनावी मैदान में है। दो पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा और कल्याण सिंह के बेटों की किस्मत का फैसला इसी चरण में है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री mulayam singh yadav की बहू Dimple Yadav उनकी कर्मभूमि मैनपुरी से सियासी रन में है। आप यह वीडियो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए khabarwala24 न्यूज़।